hello everyone आज की वीडियो में हम discuss करेंगे कि तो यकि मैडिशन को देख कर उसके use का कैसे पता करें यानि कि दआ के नाम से दआ के काम को कैसे पहचाने तो यह हमारा part 2 है pot one हम already discuss कर चुके हैं तो part one वीडियो का जो link है वो इसी वीडियो के description box में आपको मिल जाएगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं देखे एक word होता है suffix suffix का मतलब होता है जो कि किसी के नाम के पीछे लगता है तो दवाई के अंदर भी जो medicine का नाम है उसके पीछे एक wording लगी होई होगी उसको हम suffix बोलेंगे तो suffix देखकर हम पैचानेंगे कि उस दवा का क्या काम है और वो जो दवा है वो किस group से बिलोग करती है तो दो चीजों के बारे में हमें केवल suffix देकर पता लग जाएगा तो देखते हैं क्या-क्या वो example से देखे डेजोल suffix है अगर किसी medicine के पीछे डेजोल लगा है जैसे कि एलबेंडाजूल, मेटरिंडाजूल, मेबेंडाजूल तो जिस भी medicine के पीछे डेजोल suffix लगा है वो सभी anti-heleventy group की दवा होती है उनका काम क्या होता है उनका काम होता है वो anti-o medicine होती है कहने का मितलब यह है कि अगर पेट के अंदर कीडे है तो उसको मारने के लिए इसका यूज किया जाता है या फिर आथ के अंदर कीडे हैं तो वहाँ आथ के कीडो को मारने के लिए भी इसका यूज किया जाता है तो category तो हो गई यह और इसका यूज क्या होगा है इसका यूज है anti-worm यानि पेट और आच के कीड़े कुमार में के लिए इसका यूज किया रता है नेक्स देखिएगा अगर किसी मेडिशन के पीछे प्रोफेन लगा है फोर एक्जामपल आईबी प्रोफेन, कीटो प्रोफेन, फ्लूर भी प्रोफेन फिक है, तो जो ये दवा है, जिनके पीछे प्रोफेन लगा है प्रोफेन सफिक्स देखकर हम पता लगाएंगे फिक है, तो प्रोफेन वर्ड जब भी लगा हुआ होगा किसी भी मेडिसन के पीछे, वो नेसेट्स ग्रूप की दवा होगी एक्जेपल आपने यहां पर देख लिए ठीक है तो नेसेट्स ग्रूप की दवा होगी नेसेट्स का मतलब होता है नोन स्टिरोडल एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग इसका काम क्या होगा इनका काम होगा बोडी के अंदर कहीं भी पेन है उसको कम करना फीवर आया है उसको कम कर कि ठीक है तो दो चीजें यहां से पता लगी है अगर किसी मैडिसिन के पीछे परोफेन लगा हुआ है तो वह नेससर रूप से बिलॉंग करेवल और उसका जो use है वो ये use रहा ठीक है next देखते हैं प्रैजोल अगर किसी medicine के पीछे प्रैजोल लगा हुआ है for example omiprazole, isomiprazole, lençoprazole, pentoprazole, rabiprazole, dextoprazole ठीक है तो ये जो सभी medicine है इन सब के पीछे प्रैजोल लगा हुआ है तो जिस भी medicine के पीछे प्रोटोल लगा हुआ है वो जो medicine है वो proton pump in divator होती है यानि कि हमारे पेट के इंदर होता है proton pump उसको इनिवीट कर देती है रोग देती है proton pump के काम जो काम करता न прोटोन pump उसको रोग देती है ठीक है तो जो भी prezol word लगा हुआ होता है जिस भी medicine के पीछे वो proton pump inhibitor group की दवा होती है और इनका काम होता है acidity को रोखना ठीक है अगर किसी को acidity की problem है तब उस condition में ये दवा दी जाती है peptic ulcer पेट के अंदर चाले होते हैं उस condition में ये दवा दी जाती है dudenal ulcer यानि कि आत के अंदर चाले होते हैं तो उस condition में भी ये दवा दी जाती है ठीक है ulcer का मतलब चाले होता है तो acidity हो उसको ठीक करने के लिए या फिर चाले हो चाहे तो वो पेट के अंदर हो या फिर आत कहात के अंदर हो तोनुहीं कंडिशन के इंदर जो यह दवा है यह Wow की जाती है next गलिप्टिन अगर किसी के पीछ पिक्चर दिखर रहे हैं तो यहां से बता लगा सकते हो यहांसे आपके पास यह तो यहां से देखोगी कि इसके पीछे क्या लगा हुआ है प्रोफेन लगा है यानि कि यह नेशर्स गूप से भी लोग करती है इसका यूज आपको यह पता ही हुए ठीक है तो इस तरीके से पिक्चर भी देखो मैंने इसी यह लगाई यहां पर दिख रहा होगा सीटा ग्लि पार्ट वन के इंदर भी मैंने आपको रेकमेंड की था एक चीज ठीक है अभी भी मैं आपको बता रहा हूं अगर आप स्टूडेंट है अच्छे तरीके से चीज़ ठीकना चाहते हो याद करना चाहते हो तो पहण लीजिए और कोपी में लिखना स्टार्ट कीजिए तभी आपको यह चीज़े याद होगी अगर याद नहीं होगी ठीक है आगे बात करते हैं अगर किसी प्लस डाइलेटर, ब्रोंको का मतलब होता है ब्रोंकाई से, ब्रोंकाई यानि लंग से रिलेट करता है, समास जो नली होती है, सास लेने की नली जो होती है, उसको ब्रोंकाई बोलते हैं, जो कि इसमें जाके खुलती है, ठीक है, उसको ब्रोंकाई बोला, डाइलेटर, डाइ orter हो Increase कर जाएगा तो यह होता है Dylator का मतलब Dilation expand करना हो तो देखिए मैंने क्या बताया जिस मैंने क्या पर तेरोल व Вर्ड लगा हुक है वह Bronchio dilator होते हैं जो तक 오른scale कर कर देखर दीखें जो संस लेने में तक्लीफ हो रही देखे सांस लेने में तकलिफ कब होती है जब हमारी जो सांस की नली है उसके अंदर सूजन आ जाती है अब अगर सूजन आ जाएगी तो सांस लेने का जो रास्ता है वो कम हो जाएगा डायमेटर कम हो जाएगा तो ब्रोंकियो डायलेटर क्या करते हैं उस सांस की नली को खोल देते हैं थोड़ा सा expand कर देते हैं dilate कर देते हैं तो इसलिए अगर किसी को सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो वहाँ पर ब्रोंकियो डाइलेटर्स का यूज किया जाता है ताकि जो air है वो अच्छे तरीके से लंक्स के अंदर जासके और जो वहती है वो सांस लेज के उसको शांस लेने में कोई problem ना है तो यहां पर साब साब लिखा हुआ है ब्रॉंक्यो डाइलेकर्स जो अगे देखते हैं अगे क्या है साइक्लीन अगर किसी मेडिसिन के पीछे साइक्लीन लगा है जैसे टेटरा साइक्लीन, डोक्सी साइक्लीन, मीनो साइक्लीन, ओक्सी टेटरा साइक्लीन, यहां पर आपको दिख रहा होगा, डोक्सी साइक्लीन का कैप्सूल है, ठीक है, यहां भी साइक्लीन वर्ड लगा है, तो साइक्लीन वर्ड भी जिस भी मेडिसिन के पीछे लगा है, वो टेटरा साइक्लीन एंटीबाइटिक्स होती है एंटिबाइटिक्स का आपको मतलब पताई है जो एंटी-마 doubled होती है जो microbes को किल करती है अभी ये कहां- खाल काँ मायेगी इसका use देखिए अगर किसी को respiratory tract infection है वहाँ पर इसका यूज किया जाएगा अगर किसी को UTI है यानि कि Urinary Tract Infection है वहाँ यूज किया जाएगा आंकों में Infection है वहाँ यूज किया जाएगा Intestine Infection है वहाँ भी इसका यूज किया जाएगा ठीक है Next है Depene अगर किसी Medicine के पीछे Depene वर्ड लगा है For example Nifidipene Felodipene Amlodipene Nemodipene यहाँ भी आपको दिख रहाँ गा Nifidipene का Example यहाँ क्या है Depene लगा है ठीक है तो Depene वर्ड जहाँ भी लगा है जिस भी Medicine के पीछे वो होते हैं Calcium Channel Blocker यानि कि जो Calcium Channel होते हैं हमारी Body के अंदर उनको Block करने का यह काम करती है ठीक है तो Calcium Channel Blockers होते हैं जिस भी Medicine के पीछे Depene वर्ड लगा होगा होता है तो इन Medicine का काम क्या होगा इनका काम होगा Chest Pain को Treat करना Engina बोलते हैं उसको है ना Engina की सिकायत अगर किसी को है यानि कि Chest के अंदर पे इन हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए इन Medicine का यूज किया जाता है दूसरा इसका यूज है Hypertension यानि कि High Blood Pressure की अगर किसी को समस्या है तो High Blood Pressure को भी Normal करने के लिए इन Medicine का यूज किया जाता है खीक है तो जब भी आपको कोई भी आप Medicine पढ़ रहे हो अगर वहाँ पे आपको Medicine के पीछे Dipin लिखा हुआ मिला तो तुरण समझाना कि Dipin लिखा हुआ है इसका मतलब ये Calcium channel blocker है और इसके दो ही काम होंगे या तो ये Chest Pain में यूज होगा Engina के अंदर या Hypertension के अंदर यानि कि High BP के अंदर जो Blood Pressure High हुआ है उसको Normal करने का जो ये दवाईया है ये काम करती है तो ये इसका यूज है और ये इसकी Class है जिससे ये बिलोग करता है तो ये ये चीज़े हमने यहां से Find Out कर लिए है तो ये थी हमारी Part 2 वीडियो जिसके अंदर हमने कुछ Suffix के बारे में जाना कि अगर ये Suffix कहीं भी आपको दिखते है तो उससे आपको पता लगेगा इसका Use क्या है और ये किस केटेगरी से बिलोग करता है मैं एक बार फिर से आपको यही recommend करना चाहूँआ कि जो भी चीज़े मैं बता रहा हूँ वो चीज़े आप copy में No Down कीजिए और इसको याद कीजिए तब इसका फाइदा है Otherwise कोई भी फाइदा नहीं है तो यह हमारी part 2 वीडियो थी part 1 हमने discuss कर लिए part 1 का जो link है वो आपको description box में मिल जाएगा और साथ ही part 3 भी इसका आएगा और part 3 का भी जो link है वो आपको इसी वीडियो के description box में मिल जाएगा जैसे ही part 3 बनता है और जैसे ही YouTube पे upload होता है ठीक है तो आप description box चेक कीजिए वहाँ पे आपको part 3, part 1 दोनों मिल जाएगे तो आज की वीडियो में इतना ही तो मिलते हैं next video के अंदर